नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं वीर दुबे। खबर महारानी elizabeth ii के निधन से संबंधित है। ब्रिटेन की सबसे लंबे समय तक राज करने वाली महारानी elizabeth ii का 70 साल तक शासन करने के बाद छियानवे वर्ष की आयु में स्कॉटलैंड के बालमोरल कौशल में निधन हो गया। उन्नीस सौ बावन में महारानी घोषित होने के बाद 2 जून उन्नीस सौ तिरपन को 25 वर्ष की आयु में उनका आधिकारिक तौर पर राज्याभिषेक किया गया था। वे एक दर्जन से अधिक अन्य स्वतंत्र देशों की महारानी भी थीं जो कभी प्रत्यक्ष ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के अधीन थे। 2021 में बारबाडोस क्राउन से पृथक होने वाला अंतिम देश था। इस नक्शे में आप उन देशों को देख सकते हैं जहां नवंबर 2021 तक महारानी elizabeth ii का राज्य था। महारानी elizabeth ii का पूरा नाम elizabeth अलेक्जेंड्रा मैरी विंडसर था, जिनका जन्म 21 अप्रैल 1926 को उस समय हुआ था जब ब्रिटेन में किंग जॉर्ज पंचम शासन कर रहे थे। महारानी elizabeth शुरुआत से लेकर आज तक 14 प्रधानमंत्रियों के साथ कार्य कर चुकी थीं। उनकी राजपोशी के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल थे। हाल ही में 6 सितंबर को महारानी ने लिज ट्रुस को प्रधानमंत्री नियुक्त किया था। elizabeth की मृत्यु के बाद उनके सबसे बड़े बेटे 73 वर्षीय चार्ल्स तत्काल प्रभाव से अब ब्रिटेन के राजा होंगे, जो अब किंग चार्ल्स तृतीय के रूप में जाने जाएंगे। उनकी पत्नी कैमिला अब queen कंसोर्ट हैं, जिनके लिए स्वयं elizabeth ने फरवरी में अपनी रॉयल जुबली पर अनुरोध किया था। किंग चार्ल्स तृतीय के बाद अगली पंक्ति में कैम्ब्रिज के ड्यूक प्रिंस विलियम हैं। यूनाइटेड किंगडम के सिंहासन के उत्तराधिकार का अधिकार section of the crown act 2013 से प्राप्त होता है। इस एक्ट के द्वारा उत्तराधिकार में लैंगिक प्राथमिकता के नियम को समाप्त कर दिया गया था और अब सम्राट की सबसे बड़ी संतान, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष, उत्तराधिकारी बन सकता था। यह अधिनियम इस नियम को भी समाप्त करता है कि यदि कोई उत्तराधिकारी रोमन कैथोलिक से शादी करता है तो उन्हें उत्तराधिकार के क्रम में अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। यहाँ ध्यान रखने योग्य बात यह है कि यूके के शासकों को स्वयं इंग्लैंड के चर्च का सदस्य होना आवश्यक है एवं इंग्लैंड के स्थापित चर्च और स्कॉटलैंड के स्थापित चर्च को संरक्षित करने की शपथ के साथ-साथ प्रोटेस्टेंट उत्तराधिकार को बनाए रखने का भी वादा करना होता है। आइए जानते हैं रानी के पास विदेशों में क्या-क्या शक्तियां हैं। राष्ट्रमंडल क्षेत्र संवैधानिक राजतंत्र है, जिसका अर्थ है कि सम्राट की शक्तियां काफी हद तक प्रतीकात्मक हैं और राजनीतिक निर्णय एक निर्वाचित संसद द्वारा किए जा सकते हैं और प्रधानमंत्रियों द्वारा लागू किए जाते हैं। रानी इस प्रकार राज्य की मुखिया होती है, लेकिन सरकार की मुखिया नहीं होती, जिसका कि अर्थ है कि वह प्रतिदिन के शासनकाल में शामिल नहीं होती हैं। संयुक्त राज्य में इसके विपरीत राष्ट्रपति राज्य के प्रमुख और सरकार के प्रमुख दोनों होते हैं। रानी के पास कुछ संवैधानिक कर्तव्य हैं, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण नई सरकारों की स्वीकृति है। देश के आधार पर वह औपचारिक रूप से कानून को मंजूरी दे सकती हैं, कुछ अधिकारियों को नियुक्त कर सकती हैं या राज्य सम्मान प्राप्त कर सकती हैं। गैर यूके क्षेत्रों में रानी इन कर्तव्यों को पूरा करने के लिए एक शाही प्रतिनिधि की नियुक्ति करती हैं, जो कि गवर्नर जनरल की तरह कार्य करते हैं।
असाधारण परिस्थितियों में क्राउन के पास आरक्षित शक्तियाँ या सरकार की अन्य शाखाओं को एक तरफा ओवरराइड करने का एकाधिकार भी होता है। उदाहरण के तौर पर ऑस्ट्रेलिया के 1975 के संवैधानिक संकट के दौरान तत्कालीन गवर्नर जनरल ने एक मौजूदा प्रधानमंत्री को बर्खास्त कर दिया था।